नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। आज है 2023 वर्ष का अंतिम दिन, तारीख है 31 दिसंबर 2023 की। सभी को आगामी नववर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं एडवांस में, क्योंकि अभी एक दिन बाकी है। तो बिहार शिक्षक भर्ती फेज टू से रिलेटेड लगातार एक प्रश्न देखने को मिल रहा था, क्या SUPPLEMENTARY RESULT जो है वो जारी होगा? इसको लेकर के दो न्यूज हैं, उनकी बात करेंगे। साथ ही साथ BPSC के जो अध्यक्ष हैं उनके द्वारा खुद क्या कहा गया था उसको लेकर के भी हम वीडियो आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहली न्यूज, फर्जी अभ्यर्थियों पर लगेगा आजीवन प्रतिबंध, ये न्यूज का शीर्षक था। इसी के ही सेंटर में आप देख पाएंगे। और यहाँ पर जो न्यूज की हम बात करेंगे, ये न्यूज आपकी अभी की नहीं है, जब रिजल्ट जारी नहीं हुआ था तब न्यूज़पेपर में प्रकाशित हुई थी। हमने सारी चीजें एक साथ ढूंढी आपके लिए ताकि चीजों को आपको यहाँ पर बेहतर बता सकें। तो यहाँ पर आप देखेंगे शिक्षा विभाग के अनुरोध पर जारी होगा SUPPLEMENTARY RESULT, ऐसा जो है यहाँ पर देखने को मिला। इसके लास्ट वाली लाइन में देखेंगे तो यहाँ पर क्या लिखा है कि एक ही जो अभ्यर्थी है उसका दो या अधिक पदों के लिए चयन की संभावना है, और ऐसे में जो शिक्षा विभाग है उससे मल्टीपल जो पद हैं उन पर चयन के कारण, यानी एक ही अभ्यर्थी का मान लीजिए 11 से 12 में भी चयन हो गया, 6 से 8 में भी हो गया, तो उसका एक से ज्यादा पर चयन हो गया, तो उसी को कहा गया मल्टीपल पदों पर चयन के कारण जो भी खाली सीटें हैं उसके विरुद्ध अगर शिक्षा विभाग से, यहाँ पर देखिए सबसे पहले शब्द का उपयोग किया गया है शिक्षा विभाग से जो है, तो इससे SUPPLEMENTARY RESULT की मांग जो है वो की जाती है। अगर शिक्षा विभाग इसकी मांग करता है तो फिर इसे जो है वो जारी किया जाएगा। ये बात यहाँ पर कही गई थी। मैंने पहले भी बताया था कि एक कैंडिडेट एक रिजल्ट वाला जो है उसकी मांग की जा रही, परंतु वो जारी नहीं होगा। इसी न्यूज के नीचे साइड देखेंगे तो एक अभ्यर्थी एक परिणाम संभव नहीं। BPSC के अध्यक्ष ने खुद बताया था कि BPSC संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की तर्ज पर शिक्षक नियुक्ति में भी एक अभ्यर्थी एक परिणाम की मांग जो है वो की जा रही है। कई श्रेणी में परिणाम के प्रकाशन के कारण यह संभव नहीं है। आयोग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में एक अभ्यर्थी एक परिणाम का पालन करता है, पर यहाँ पर लाखों में अभ्यर्थियों की संख्या है और दर्जनों श्रेणी में अलग-अलग मेरिट बनाई जा रही है, जिसके कारण निर्धारित अवधि में अभ्यर्थी एक परिणाम संभव नहीं है। तो मेन कारण जो है कि आपका मल्टीपल रिजल्ट एक ही अभ्यर्थी का निकलना है, वो एक मेन कारण बनेगा कि आपका SUPPLEMENTARY RESULT जारी हो सकता है। अब बात करते हैं दूसरी न्यूज की, जहां पर आप देखेंगे तो शिक्षक नियुक्ति दूसरे चरण की बात की गई है और यहां पर यह बताया गया है कि आप काउंसलिंग में आ रहे हैं तो दो सप्ताह की तैयारी के साथ काउंसलिंग में आए। ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी बताई भी थी कि आपको वहां पर तुरंत ट्रेनिंग के लिए भेजा जा रहा है, तो आप उस प्रकार से प्रिपेयर, प्रिपेयर होकर के जाइएगा। अब इसी में ही देखेंगे साइड में SUPPLEMENTARY RESULT की मांग को लेकर के धरना शुरू। यहाँ पर जो बात हो रही है SUPPLEMENTARY RESULT जारी होने के बाद की है। यहाँ पर जो फर्स्ट फेज की बहाली थी उसमें सप्लीमेंट्री जो रिजल्ट है उसकी मांग को लेकर के जो रिजल्ट दिया गया था वो आपका 2773 पदों पर दिया गया था, जो कहीं से भी शिक्षक अभ्यर्थी जो है उनको स्वीकार जो है वो नहीं है। और शिक्षा विभाग से सूचना आई है कि पहले फेज की बहाली में SUPPLEMENTARY RESULT को लेकर के जो खाली पद थे उनकी सूची हो बिहार लोक सेवा आयोग पटना को भेज भी दिया गया था, जबकि बिहार लोक सेवा आयोग के हवाले से कहा जा रहा है कि अभी खाली पदों की पूरी सूची जो है वो नहीं आई है। सबसे नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर ये लिखा है कि इतनी टोटल भर्ती थी 1.20 लाख पद और बानवे हजार लोगों ने ही नियुक्ति पाई है, 28,000 से पद ज्यादा खाली हैं, पर जो सप्लीमेंट्री निकाला गया था वो 2773 पदों पर ही निकाला गया था। यहाँ पर जो बात हो रही है वो फर्स्ट फेज की बात हो रही है, परंतु जो ऊपर बात और कर रहे थे वो सेकंड फेज की थी। अब मैं आपको वो जो है वो वीडियो दिखा देता हूँ सीधे, जिसमें सेकंड फेज की वैकेंसी में SUPPLEMENTARY RESULT को लेकर के BPSC के चेयरमैन ने खुद जो है वो क्या कहा।
से वेटिंग लिस्ट और SUPPLEMENTARY RESULT में एक बहुत बड़ा अंतर है, लोगों को ये बात भूल जाते हैं। जब तक जॉब ऑफर नहीं दिया गया तब तक हमारे पास ही अधिकार है कि हम उसको परिवर्तित कर सकें, हम देख सकें कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो छट गए हैं तो हम उसको हटा करके हम नया जॉब ऑफर लिस्ट, नया लिस्ट बना सकते हैं और वो SUPPLEMENTARY RESULT हुआ। एक बार जब जॉब ऑफर जब किसी को दे दिया गया तो वो चाहे ज्वाइन करे या न करे, वो पोस्ट कंज्यूम हो गया, एग्जॉस्ट हो गया, क्योंकि अब वो कैंडिडेट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो ज्वाइन करेगा कि नहीं करेगा। वो अब आपके हाथ में नहीं रहा, वो कैंडिडेट के हाथ में चला गया। और इसी में जो वेटिंग लिस्ट बनता है वो वेटिंग लिस्ट का सरकार में प्रावधान नहीं है। इसलिए यहाँ तक हम लोगों ने बता, अपनी बातों को स्पष्ट कर दिया कि इसमें, अ, मल्टीपल रिजल्ट्स दिया ही जाएगा, वो हमारी मजबूरी है। और SUPPLEMENTARY RESULT बनेगा नहीं बनेगा ये संबंधित विभाग के निर्णय पर डिपेंड करेगा।
तो ये बयान इनका आपने सुना। यहाँ पर जो भी आपने न्यूज़ देखी या आपने इनका बयान सुना, ये कोई भी बयान या न्यूज़ आपकी एक दो दिन पहले की आपकी नहीं है, मतलब ये पहले की भी हो सकती है, आजकल का भी हो सकता है। कुल मिलाकर के जहां-जहां मुझे न्यूज़पेपर में SUPPLEMENTARY RESULT को लेकर के जो भी अपडेट मिली मैंने एक साथ कंबाइन करके आपको दिखा दी, क्योंकि लगातार प्रश्न देखने को मिल रहा था क्या SUPPLEMENTARY RESULT जारी होगा या नहीं, इसलिए। बाकी आपको समझ में आ गया होगा कि बात तो यहाँ पर हो रही है कि आयोग से मिलेगा और केवल और केवल जो कारण बनेगा वो यही बनेगा कि जो मल्टीपल रिजल्ट जारी हो रहे हैं उसमें ही जो पोस्ट खाली होंगे उसी में ही बनेगा आपका चांस, बाकी और कोई चांस नहीं बनेगा। उसको लेकर के भी आयोग अलग से भेजेगा कि वो चाहिए SUPPLEMENTARY RESULT, तभी जो है वो निकाला जाएगा। बाकी कोई अपडेट आती है हम आपको सूचित अवश्य करेंगे। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।